नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल मनीष 90 में। दोस्तों आज हम आप लोग को बताएंगे टैपेट सेटिंग। ठीक है, टैपेट सेटिंग होता कैसे है और करते कैसे हैं, इसमें जो चीज़ें महत्वपूर्ण है मैं आपको बताऊंगा, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किसी भी इंजन में आप टैपेट सेटिंग कर लोगे और आपको क्लियर रहेगा और कभी परेशानी में नहीं फंसोगे। तो दोस्तों जैसे मैंने एक ये सिक्स सिक्स सिलेंडर का अपना एक बनाया है कि ये अपना सिलेंडर नंबर वन है, सिलेंडर नंबर टू है, cylinder cylinder number three, cylinder number four, five and six. अब मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा कि इसमें कैसे सिक्स बी टी या KRILOSKER ENGINE या ग्रिप्स इंजन, किसी भी इंजन में आप जाते हो तो आपको टैपेट सेटिंग करने के लिए सपोज दैट कुछ भी नहीं लिखा हो और आपको ये टैपेट सेटिंग करना हो तो आपको ये पता रहेगा क्लियर कि कैसे कहाँ पे किस पोजीशन में क्या होता है, तो आप ये क्लियर कर लोगे। तो एक चीज़ आपको ये सबसे बड़ी चीज़ ध्यान देने वाली चीज़ है कि जैसे एक सिलेंडर को एक सिलेंडर को फोर साइकिल फोर स्ट्रोक का पूरा करने में दो राउंड लगते हैं। जैसे यहाँ मान लो कि ये अपना टीडीसी पॉइंट है, ये अपना वाइब्रेशन डैम्पर हमने आपको बना के रखा है, इसी के बेस पे मैं आपको समझाऊंगा। तो मान लो कि हमने इसको बताया आपको कि ये वाइब्रेशन डैम्पर है, ठीक है, तो यहाँ पे ये एक पॉइंट हमने दे दिया। दोस्तों हम ये आपको बताना चाहते हैं कि ये जो है छः सिलेंडर का इंजन है, एक दो तीन चार पाँच छः, one two three four five six. हमने एक यहाँ पे डैम्पर पुली बना के रखा है। ये आपको सोचना होगा, समझना होगा कि आखिर किस स्थिति में कैसे टैपेट सेट करते हैं। तो टैपेट सेट करने के लिए सबसे पहले आपको एक मार्का लेना पड़ता है। आप दो टाइप से टैपेट की सेटिंग कर सकते हो। फर्स्ट फायरिंग ऑर्डर के अनुसार, दूसरा एक मेथड आता है जिसमें एक बार में छः वाल्व होते हैं, एक बार में छः वाल्व होते हैं, ठीक है। तो दो टाइप से अपना कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं, आपको हम पहले फायरिंग ऑर्डर वाली बताते हैं कि कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझना पड़ेगा थोड़ा सा कि ये इंजन का टैपेट सेट कैसे करते हैं। तो हमने एक पॉइंट लिया यहाँ पे टीडीसी, ये टॉप डेड सेंटर, ठीक है। तो ये जो है सभी सिलेंडर दो राउंड में ये इनकी सारी स्ट्रोकें कंप्लीट हो जाती है, तो ये आपको जानना है। तो जैसे हमने यहाँ से एक नंबर पिस्टन एक सिलेंडर की बात कर लेते हैं, वैसे ही सारे सिलेंडर काम करते हैं। तो एक सिलेंडर में जैसे हमारा यहाँ पे टीडीसी पे पिस्टन है, यहाँ से जब ये टीडीसी से बीडीसी, ये टॉप डेड सेंटर और ये बॉटम डेड सेंटर, तो इंजन जब यहाँ से ट्रेवलिंग करेगा टीडीसी से बीडीसी, तो यहाँ पे सक्शन स्ट्रोक कंप्लीट हो गया हाफ राउंड में, देखो यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे हाफ़ राउंड में सक्शन स्ट्रोक कंप्लीट हो गया। उसके बाद में यहाँ से जब फिर ये बीडीसी की ओर से टीडीसी की ओर चलेगा, यानी बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की ओर बढ़ेगा, तो उसमें अपना कंप्रेसर स्ट्रोक यहाँ तक पूरा हो जाता है। ये यानी एयर यहाँ पे सक किया और वहाँ यहाँ से एयर को कंप्रेस कर दिया, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर है कि यहाँ से सक्शन करने के बाद में यहाँ से यहाँ तक में कंप्रेस कर दिया। बिफोर 19 डिग्री जो फ्यूल इंजेक्ट होता है, फ्यूल इंजेक्शन, उसके बाद में यहाँ पे जो ब्लास्टिंग यानी पावर मिलता है और फायर होता है, इसके वजह से पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर जाता है। तो वो अपना क्या है, जिससे हम लोग पावर यूज करते हैं, तो ये पावर स्ट्रोक यहाँ तक होता है, ठीक है। और इस स्थिति में अपना जो है एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट का वाल्व खुल जाएगा और यहाँ से एग्जॉस्ट गैसेस जो है ये अपने एग्जॉस्ट वाल्व के द्वारा बाहर निकल जाते हैं। ये आपको हम आशा करते हैं कि ये आपको क्लियर समझ में आ गया। तो ये जो है सारे, अगर मान लो कि चार सिलेंडर है तो चार सिलेंडर के हिसाब से कर लेना है, छह सिलेंडर से है तो छह सिलेंडर के हिसाब से कर लेना है। अब हम आपको फायरिंग ऑर्डर के अनुसार बताते हैं कि इसका टैपेट सेट कैसे करेंगे। सबसे पहला चीज़ कि हमारा जो छः सिलेंडर का इंजन है उसका फायरिंग ऑर्डर आपको जानना होगा। तो वहाँ पे हमने यहाँ पे हम आपका लिख देते हैं, फर्स्ट में एक, one one five three six two four. ये लगभग सभी आदमी को याद रहता है। ये जो छह सिलेंडर का फायरिंग ऑर्डर है ये सभी को याद रहता है। तो अपना जो डैम्पर पुली, ये डैम्पर पुली जो है, अब इसमें आपको समझने वाली बात जो है थोड़ा ध्यान से देखना है इस चीज़ को, ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे अपना एक नंबर टीडीसी पे रहता है और सिक्स BT engine है, तो सिक्स BT engine में क्या होगा कि जैसे ही अपना टीडीसी पे इंजन है तो केम लॉकिंग होती है उसमें, तो वो केम लॉक रहेगा, ठीक है। तो केम लॉक हो गया, वहां पे आप इसको मार्किंग कर सकते हो क्योंकि डैम्पर पुली पे कोई भी निशान नहीं होते हैं, तो आप उसको मार्किंग कर लो। मैं आपको प्रैक्टिकल में भी दिखाऊंगा अभी कि कैसे मार्किंग करते हैं। अगर आप KRILOSKER ENGINE पे काम कर रहे हो तो वहां पे दो कट दिए रहते हैं, ठीक है, ऐसे दो कट रहते हैं, उसमें एक रहेगा before 19 degree fuel injection, fuel timing, fuel pump timing के लिए, और एक अपना टीडीसी का पॉइंट रहता है। तो ये आप जिस भी इंजन में जाओगे, ग्रिप्स में जाओगे, कैट में जाओ, कैट भी एक्चुअली में पार्किंग इंजन यूज करता है, तो आप ये लीलैंड में चले जाओ, हर जगह पे आपको एक ही टाइप से, हाँ हो सकता है कि टैपिट का जो वाललेस होता है उसकी सेटिंग अलग-अलग मिल सकती है आपको।
तो हम आपको बताना चाह रहे हैं कि ये जो अपना 360 डिग्री अपना जो डैम्पर है 360 डिग्री, अब इसको करना क्या है कि जैसे छः सिलेंडर का इंजन है तो छः सिलेंडर का इंजन है तो इसको 120 डिग्री 120 डिग्री 120 डिग्री, यानी इसका या तो आपके पास ये नहीं है तो मेजर कर लो, इसकी जो सिक्स BT की डैम्पर की जो डायमेंशन होती है 750 mm की होती है, ठीक है। तो हमने एक यहाँ पे काट लिया उसको, ठीक है। उसके बाद में फिर हमने एक यहाँ पे काट लिया 750, ठीक है, और एक मैंने यहाँ पे काट लिया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे कि जब फर्स्ट हमारा टीडीसी पे है तो हम इसका इंटेक और एग्जॉस्ट दोनों हम एक साथ में इसका कर लेंगे, एक नंबर का, ठीक है। फिर इंजन को रोटेशन में घुमाएंगे और इस वाले पॉइंट को 120 डिग्री को, जैसे 120 डिग्री 120 डिग्री 120 डिग्री और 250 mm, 250 mm, 250 mm, 250 mm भी जो हमने काटा है नाप करके, तो इससे क्या होगा कि जैसे हम इसको यहां से घुमाएंगे और ये वाला निशान ये इस निशान को मैच करेगा जो अपने टाइमिंग कवर केस पे दिए हो, इस वाले पे निशान पे मैच करेगा, तो इसका अगला आपको टैपेट सेटिंग करना है। फर्स्ट में एक कर लिया आपने टीडीसी पे, उसके बाद में दूसरा क्या होगा, ये पांच नंबर, फाइव नंबर, तो एक पांच, तो ये हमारा पांच, इसका हम इंटेक और एग्जॉस्ट करेंगे, ठीक है। फिर जब ये वाला पॉइंट यहां है तो ये वाला पॉइंट तो यहां रहेगा, तो फिर हमको 120 डिग्री इंजन को घुमाना है। 120 डिग्री आप इंजन को फिर घुमाओगे तो उसका अगला फायरिंग ऑर्डर आपको मिल जाएगा। ऐसे 120, 120, 120 करके ये आप पूरे का टैपेट सेट कर सकते हो, ठीक है। इसमें कोई डाउट अगर आपको लगता है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में आप हमको मैसेज करके पूछ सकते हो। आ, रही बात इंजेक्टर सेटिंग की, तो वो मैं आपको केटीए वगैरह का बताऊंगा, और जो केम से ऑपरेटेड इंजेक्टर होते हैं, तो मैं धीरे धीरे करके एक एक चीज़ आपको बताता हूं जाके क्लियर होता रहे। तो ये चीज़ समझो, बाई ये 120, 120, 120 यानी 120 डिग्री पे एक सिलेंडर फायर करता है इसमें। अब हम चलते हैं इसी इंजन को फोर अपना फोर सिलेंडर में। जैसे इसको मान लीजिए कि आप ये चार सिलेंडर का इंजन है, आप फोर BT ले लो या जो भी वाट जो भी इंजन फोर सिलेंडर का आप ले लो, ठीक है। फोर सिलेंडर के इंजन में आपको क्या करना पड़ेगा, तो फोर सिलेंडर में आपका और आसान है, एक आपने ऊपर लगाया, उसके बाद में ठीक आप इसको एक टीडीसी काटो एक बीडीसी काटो। जैसे ये अपना जो है एक नंबर यहां पे मिला लिए तो उसके बाद में अगला यहां पे मिला लीजिए। जैसे ये ऊपर आया तो यहां पे आप उसका अगला सेटिंग फायरिंग ऑर्डर के अनुसार कर सकते हैं।
वो चार सिलेंडर हो, छह सिलेंडर हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और बाकी बड़े इंजनों का वो अलग से मैं बताऊँगा आप लोगों को। तो ये जो टेपेट सेटिंग है, ये हम आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गई होगी कि ये हम इस मेथड से कैसे करते हैं। अब दूसरा, तो एक तो आप लोग को क्लियर हो गया अभी फायरिंग ऑर्डर के अनुसार कि कैसे कैसे मिलाना रहता है। अब हम लोग बात करते हैं कि दो राउंड में एक साथ में जो छह वाल्व करते हैं वो कैसे करते हैं। तो देखो इनटेक एग्जॉस्ट इनटेक, तो फर्स्ट जब ये अपना टीडीसी पे है तो उस स्थिति में हमको रखना पड़ता है इनटेक एग्जॉस्ट, यानी एक दो तीन चार पाँच नहीं करना रहता है। उसके बाद छः सात दस, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच नहीं करेंगे, छः सात दस, ठीक है। एक बार में इनकी हम वाल्वलेस यानी वाल्व सेटिंग करेंगे। फिर हम इसको दोबारा जो अपना टीडीसी पे है इसको 360 डिग्री घुमाएंगे, ठीक है। तो 360 डिग्री घुमाएंगे, उसके बाद इधर से अपना मिलाएंगे, ठीक है। तो ये वाला जो है बारह ग्यारह, एक बार में बारह ग्यारह दस हम पहले राउंड में मिला चुके हैं, नौ सात छः सात भी मिला चुके हैं, आठ पाँच चार, ऐसे करके दो राउंड में आप कंप्लीट कर लोगे, ठीक है। अब हम आप लोग को लेके चलते हैं। ये चीज़ आप समझो, एक चीज़ और मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ कि जैसे सिंगल सिलेंडर का इंजन है, अब बाय the way आप गांव में भी जाते हो, आपके घर पे भी में भी हो सकता है सिंगल cylinder engine, और इसमें तो क्या देखो उसमें भी आप उस टाइप से कभी भी मिला सकते हो, टैपेट सेटिंग में सेम रहता है। जैसे मैंने बताया आपको, जैसे वो अपना टीडीसी पे आपको तो उसमें कोई मार्किंग रहती नहीं है, तो उसमें क्या होता है कि जो केम, जैसे केम की गियर, सॉरी क्रेंक की जो गियर होती है, डैम्पर पे तो आपका निशान नहीं रहेगा, लेकिन केम की जो, सॉरी क्रेंक की जो गियर होती है उसमें कटर पिन होते हैं, ठीक है। जैसे छोटे इंजन में जाओगे तो आपके फ्लाईव्हील में वो चाबी लगे रहते हैं, तो वो अगर सीधा टीडीसी पे एकदम टोटल ऐसे खड़ा रहता है तो आप वहाँ पे उसको मान लो वो टीडीसी है। वैसे ही अपना जो क्रैंक की जो चाबी होती है six cylinder four cylinder engine में, तो जैसे वो अपना बारह ट्वेल्व ओ क्लॉक पे रहेगा, जैसे यहाँ पे ये जैसे निशान मैंने मारा, यहाँ पे वो चाबी रहेगी, ठीक है। तो ये सोच लो ये अपना एक नंबर टीडीसी पे ही है, किसी भी इंजन पे वो मार्किंग किया हुआ रहता है, उससे भी आप मिला सकते हो। अगर ज़्यादातर आपको परेशानी हो रही है और भी कुछ समझ में नहीं आ रही है, मान लो आप साइड पे आप, आपको और भी दिमाग काम नहीं कर रहा है, तो एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जैसे एक वाल्व अपना खुला हुआ है, यानी एक वाल्व का पुशरड ऐसे अप है और वाल्व डाउन है, तो दूसरा वाला फ्री रहेगा।
ये भी एक प्रोसेस है। आपको कुछ समझ में नहीं आता और दो तीन सिलेंडर पे आप चले गए, उस समय आपको समझ में नहीं आती है, तो उस स्थिति में आपको ऐसे भी टैपेट मिला सकते हो, लेकिन ज़्यादा आपको घुमाना पड़ेगा इंजन को, वो मार्किंग कर करके। तो एक वाल्व जैसे ये दो वाल्व हो गए, ये अपना रॉकर लीवर, तो इसमें पूछ रड लगे, तो पूछ रड मान लो सपोज that कि एक हमने ये वाले पूछ रड से इसको दबा दिया, तो ये तो दबा दिया तो ये वाल्व अपना डाउन हो गया, तो ये वाला फ्री रहेगा किसी भी इंजन का, ये फार्मूला है। चलो मैं अभी आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। हम आशा करते हैं कि आपको टैपेट सेटिंग हमारे वीडियो से आपको क्लियर हो जाएंगी। मैं एक्चुअली मैं व्हाट्सअप नंबर भी देता हूँ आप लोगों को, ग्रुप से भी जोड़ता हूँ कि किसी साइड पे आप फंस जाते हो तो प्रॉब्लम आती है तो मैं थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ अगर टाइम मेरे पास रहता है तो। मैं कोशिश करता हूँ आगे आप लोगों को रिप्लाई कर दूँ, लेकिन कभी कभी होता है मिस भी हो जाता है। तो मैं चल के अभी प्रैक्टिकल दिखाता हूँ, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि इंजन की टाइमिंग और टैपेट सेटिंग कैसे करते हैं। दोस्तों जैसा कि हमने अभी आपको बोर्ड पे बताया था, ये सिक्स BT का इंजन है। तो मैं इसका आपको टैपेट क्लियरेंस, टैपेट कैसे सेट करते हैं और कैसे इसका टाइमिंग करते हैं, तो आप ये देख लो, ये सिक्स BT का इंजन है, ठीक है। आज इसी पे हम बात करेंगे कि इसका टैपेट और टाइमिंग कैसे सेट करते हैं। तो हम पहले आपको टाइमिंग दिखाना चाहते हैं कि पंप पंप लगाने में काफ़ी आपको परेशानी हो जाती है। तो जैसे ये आप देखो, ये क्रेंक पे ये आपको एक जीरो दिख रहा है, ठीक है, और इसके ठीक केम पोजीशन, ये जो केम वाली, ये देखो ये केम गियर है, ये क्रेंक गियर है, ये oil pump oil pump gear है, और यहाँ पे फ्यूल पंप गियर लगता है यहाँ पे। तो मैं पहले एक एक चीज़ आपको क्लियर करता हूँ। तो ये जो क्रेंक में सबसे पहला चीज़ आपको टीडीसी जानना है, तो ये जो क्रेंक का कटर, ये जो क्रेंक की चाबी है ना ये वाली, ये सीधा बारह ट्वेल्व ओ क्लॉक पे रहेगा, ये फिक्स है। मान लो कि ये भी आपको नहीं दिख रहा है तो ये आप चीज़ें देख सकते हो। तो ये बारह बज रहा है यानी स्ट्रेट है, तो इसका मतलब आपका एक नंबर का पिस्टन फुल टीडीसी पे है, ठीक है। उसके बाद में एक यहाँ पे निशान दिया हुआ है मिलाने के लिए, जो कि आप ये देखो, ये जीरो का पॉइंट दिख रहा है आपको, ये वाला, और इसी के सामने ठीक ये अपना क्रेंक वाला है, सॉरी केम गियर है। तो केम गियर पे आपको ये दो निशान दिख रहे हैं, तो हमने दो निशान इसके और एक निशान इसके क्रेंक वाले के, क्रेंक गियर के हमने मैच करा दिया। और आपको ये बता दिया कि ये वाला जो पॉइंट होना चाहिए ये सीधा स्ट्रेट बारह बजना चाहिए, तो ये अपना क्रेंक की चाबी है। उसके बाद में अब यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि एक और यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है, ये देखो आपको क्लियर वे में अब समझ में आ रहा होगा। तो ये वाला जो पॉइंट है, अब यहाँ पे हम पंप का गियर मैच कराते हैं। जैसे ये देखो आप, ये पंप का गियर है, ठीक है। तो ये देखो ये अपना जो लिखा हुआ है यहाँ पे देखना, मैं घुमा के दिखाता हूँ आपको, G D L E G लिखा हुआ है ना।
जैसा कि आप देख पा रहे हो कि हमने इन दोनों को यहाँ पे मिलाया, ये वाले जीरो से इन दोनों को, फिर जा कर के यहाँ पे हमने पंप वाले को सी से मैच कराया। ये आपको दिख रहा है, ये सी है और ये अपना केम शाफ्ट के गियर पे अपना पॉइंट, ठीक है।
जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दो राउंड में हम किस, किसी भी इंजन का पूरा टैपेट मिला सकते हैं। तो जैसे अभी हमारा जो पिस्टन है, जैसे मैंने टीडीसी पे जो मैंने आपको टाइमिंग दिखाया, उसके अनुसार मैंने इसको किया। तो मैंने क्या किया कि इसको टीडीसी पे मैंने एक निशान लगा दिया। ये जो पूरा अपना है 360 डिग्री है। मैंने क्या किया यहाँ पे कि इसको 120, 120, 120 ये मैंने तीन डिग्री में इसको ये कर दिया। उसके बाद जैसा मैंने आपको बताया था कि दो राउंड में पूरा जो होता है अपना सारे सिलेंडर का साइकिल जो भी होते हैं कंप्लीट हो जाते हैं, फोर स्ट्रोक साइकिल। तो हमने अभी आपको बताया, तो मैंने इस वाले निशान को मैच कर दिया। यहाँ पे आप दो टाइप से मिला सकते हो, ठीक है। जैसे अब एक बार में आपको मिलाना हो तो इधर से स्टार्ट कर लो, जैसे सिलेंडर नंबर वन है, एक दो तीन, इनटेक एग्जॉस्ट, ठीक है, इनटेक एग्जॉस्ट इनटेक, ठीक है। उसके बाद दो को ये गैप एग्जॉस्ट इनटेक को छोड़ देना है, उसके फिर बाद में एग्जॉस्ट, अब उसके बाद इनटेक और फिर एग्जॉस्ट, ठीक है। ऐसे करके आप एक बार में मिला सकते हो। जैसे ऐसे गिनती भी कर लो, एक दो तीन चार पाँच छोड़ देना है, छः, उसके बाद सात, उसके बाद दस। तो जो इसका क्लियरेंस होता है, जैसा कि आपको मैं दिखा रहा हूँ कि एग्जॉस्ट का जो इसमें देखो, इसमें तो दिख नहीं रहा है क्लियर मेरे, बट आपको कोशिश कर रहा हूँ कि दिख जाए। एक मिनट, हम्म, ये देखो 0.20 mm फॉर एग्जॉस्ट और 0.10 mm फॉर इनलेट, ठीक है। तो ये दोनों वाल्व के लिए हमने निकाल कर रखा है। तो आप ऐसे भी मिला सकते हो। फिर जब इसको मैं दूसरे राउंड में यहाँ घुमा के लाऊंगा तो आप उल्टा कर सकते हो, नहीं तो मैं इसको बताता हूँ कि कैसे अपने को क्लियर करना होता है। तो अभी मैंने इसका तो टैपेट सेट करके रखा है एक नंबर का, ये अपना यहाँ पे दोनों को मार्किंग करके रखा है, पंप अपना टीडीसी पे है। देखो ये टेन है, मैंने यहाँ टेन से चेक करा है इसको, आप देखो, ठीक है। ये देखो ये पूरा एकदम सट के आना जाना चाहिए। ये देखो ये कंप्लीट है, ठीक है। और ये भी देखो ये भी सही है। तो एक नंबर का ये हो गया। अब इसको इंजन को हम घुमाएंगे, इंजन को घुमाइए। तो मैंने फिर इसको क्लॉकवाइज घुमाया और फिर इसको वापस मैं उसी जगह पे लेके आया। तो इस समय क्या होगा कि जैसे मैंने उधर से बताया था एक दो तीन, और एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ आपको कि जैसे ये वाला पॉइंट है, ठीक है, अगर हम 120 डिग्री पे आप इसको काटते हो जैसे मैंने बताया, तो ये 750 mm का ये पूरा इसका डायमेंशन डया है। मैंने इसको ढाई ढाई सौ एम एम पे इसको काट दिया, ठीक है। काटने के बाद में अपना जो फायरिंग ऑर्डर होता है इंजन का one five three six two four, तो जैसे ये वाला अगर आप घुमा करके ये वाला पॉइंट को अगर यहाँ लाते हो तो इसका नेक्स्ट एक के बाद ये पांचवा नंबर जो है इसमें आएगा, उसका टैपेट आप मिला सकते हो। उसके बाद में फिर ये वाला पॉइंट जब यहाँ आएगा तो उसमें तीसरा नंबर रहेगा। इस टाइप से ऐसे करके दो राउंड में आपका ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में ये चीज़ जो मैं आपको बता रहा था अभी, तो फिर मैंने छः नंबर को देखो यहाँ पे छः नंबर अपना मिला दिया हमने टेन से, और ये कर दिया, ठीक है।
पूरा ओके लगाओ ना। था वो करे के।
हमने क्या बताया था आपको कि इधर से चलेंगे तो एग्जॉस्ट इनटेक ये दोनों एक बार मिलाएंगे। ये छः नंबर सिलेंडर है, छः सात दस भी मिला लोगे आप। जैसे गिनती करा देता हूँ आपको, एक दो तीन चार पाँच नहीं करना है, चार पाँच छः करना है, सात करना है, उसके बाद सीधा दस करना है, ठीक है। तो इस टाइप से आप दो बार में मिला सकते हो। उसके बाद में जो बच गया नेक्स्ट मैंने आपको बताया उस पर आप घुमा करके फिर इधर से अपना पूरा ले लोगे, ठीक है। और मैं एक एक करके अभी आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। तो मैंने एक दो राउंड से इसको मिलवा दिया, अब फायरिंग ऑर्डर से मिलवाता हूँ ताकि आपको क्लियर भी हो जाए, ठीक है। तो ये दोनों छः मिल गए। अब इसके बाद दो कैसे आएगा मैं आपको दिखा रहा हूँ।
आराम से।
थोड़ा सा पीछे लीजिए आगे, हल्का सा हल्का सा आगे लीजिए और सामने, ठीक है। अब उसके बाद में अपना ये जो फायरिंग ऑर्डर बताया था आपको, एक पाँच तीन छः, इतना तो मिला दिया हमने। उसके बाद ये दो इस वाले पोजीशन को यहाँ पे था, हमने इसको यहाँ पे इस वाले पोजीशन को लिया था, तो अब नेक्स्ट अपना फायरिंग ऑर्डर आ गया होगा। तो छः के बाद क्या था अपना दो, तो देखो ये अपना दो अपना ये रेडी हो गया। हम इसके बाद दूसरे सिलेंडर को मिलाएंगे। दूसरे सिलेंडर मिलाने के बाद ये समझो आप दूसरा सिलेंडर मिला लेंगे। फिर उसके बाद में जब हम इसको, ठीक है, ये वाला जो निशान हमने लगाया, अब यहाँ से 120 डिग्री इधर लेंगे तो फिर चार नंबर मिला देंगे, ठीक है। उसके बाद में ये अपना टैपेट क्लियरेंस क्लियर हो जाएगा। अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। जैसा कि आप देखें तो अब ये मैंने उसको घुमा दिया, ये चार वाला अपना आ गया चार सिलेंडर, क्योंकि मैंने इसको राउंड लिया यहाँ पे, तो ये चार नंबर आ गया। अब इसका चार का सेटिंग हो जाएगा, बस कंप्लीट हो जाएगा इंजन का टैपेट सेटिंग, ठीक है।
दोस्तों, अभी हमने आपको tappet clearance tappet set करना बताया। अगर वीडियो हमारा आपको अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। अगर फ़र्स्ट टाइम पे आप हमारे चैनल पे विज़िट कर रहे हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रीवियस वीडियो जा करके देखें। हम जो भी बताते हैं, फैक्ट बताते हैं और प्रॉपर इजी वे में बताते हैं, जिस वजह से आप लोगों को काम करने में आसानी होती है। तो दोस्तों, हम नेक्स्ट वीडियो में आपको नई जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।